हेलो स्टुडेंट यूर मोज्ट वेलकम आन मा यूटूब चैनल डवा आ करना लेज गूड़ू जाय इम स्टार्टिंग बाओड दा कैलेजियान डिजिस आप डाई रिड तो दोस्तों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आप लोगों के सामने आई रिड की डिजिस में आज दूसरी टॉपिक हम स।र्ट करने वाले हैं, इसके पहले वाले वीडियों में हमने इस्टाई के बारे में बताया, आध दूसरी टॉपिक है आपका केलेजियान यानि इस्टाई और केलेजियान में थोड़ा असा अंतर होता है तो देखिएगा क्या अंतर होता है कैसी इसका ट्रीटमेंट किया जाता है तो बहुत ही बेहत खास है आपको समझने वाली बात है तो देखिएगा केलेजियान के बारे में और इस्टाई के बारे में देखिए आज स्टाट करते हैं हम कैलेजियान के बारे में अगर इस्टाई का वीडियो आपने नहीं देखा है तो सामने दिख रहा होगा आपको लिंक आपको दिख रहा है आपको आइकन दिख रहा होगा उसी आइकन पे आप देखिए इस्टाई cyst, this is not a cyst, but a chronic lipogranulomatous inflammation of mebomian gland, it is more common in young adult than a children, देखें कैलेजियान के बारे में क्या बता रहा है आपका, कैलेजियान is also known as, यानि कैलेजियान को हम और किस नाम से जानते हैं, तारसल cyst या फिर mebomian cyst के नाम से जानते हैं, ठीक है, क्यूं कहते हैं, इसलिए कहते हैं कि ये तारसल प्लेट पे ही केलेजियान पाया जाता है, और mebomian cyst इसलिए कहते हैं कि मेबुमीयन ग्लैंड में ब्लॉकिस की वज़ा से इसे मेबुमीयन सिस्ट कहा जाता है ठीक है? लेकिन देखिए इसमें बता रहा है दिस इस पनाध क्लिम यह कोई सिस्ट नहीं होता है यहान पूराना यहान हो घ्ला-ड्रा फOoh घ्लायनिनग बीटा इए आधिक तर जोई आपका कहां पर होता है यह इस जादा होता है ठेके एक किस वज़ा से ओता है इटि अलाजी इसका दुछिएगा ब्लाकेज आप डाकट्ट और भाइन ग्लैंड यांदे कि इसमें बता रहां जो में घ्लैंड होती है उसकी ही डाक्ट में अगर blockage हो जाता है तब जा करके जब blockage हो जाएगा तो वहाँ पे swelling बनने लगती है assist की तरह बनने लगता है तो वही calisian होता है यानि tarsal plate पे होता है ठीक है इसके बारे में calisian के बारे में आपने जाना कि calisian क्या होता है देखिए अब इसके medical term में clinical feature में चलते हैं सबसे first symptom symptom क्या होता है देखिएगा painless, mild irritation, depending upon the size of calisian there is sense of heaviness in the lid देखिए इसमें बता रहा है आपका कि clinical feature की सबसे हम जब देखते हैं तो इसका symptom जो होता है painless यानि दर्द नहीं रहता है, याद रखिए का बहुत important चींज जो है इसमें कोई दर्द नहीं होता है लेकिन इस time में दर्द होता है mild irritation, यानि irritate होगा आपको irritation महसूस होगा depending upon the size of calisian यानि कि वो किसकी उपर depend करता है calisian की size की उपर depend करेगा कि वो कितना irritate कर रहा है यानि problem क्या कर रहा है there is sense of happiness in the lid यहाँ पर भी आपका happiness बना रहेगा यानि कि lid में जो है क्योंकि उसमें भी swelling है इसमें भी swelling है इस time में भी swelling पाए जाता है इसमें भी swelling है तो दोनों swelling की वज़ा से happiness महसूस होता है ठीक है चलिए अब हम देखते है sign क्या बता रहा है इसका यानि sign के साब से हम देखेंगे खुश से तो क्या दिखता है हमें देखिएगा इसमें बता रहा है आपका heart heart painless gradually increasing swelling in the lid slightly away from the lid margin swelling is localized more toward the conjunctiva non tender there are no acute sign of inflammation if the lid is inverted the conjunctiva is purple or gray over the needle because atrophy देखिए इसमें बता रहा है sign क्या बता रहा है heart painless यानि इसमें heart अपका पूरा रहेगा heart रहेगा heart इसमें भी बना रहेगा painless यानि पेन नहीं होगा gradually increasing यानि धीरी धीरी increase होता है swelling यानि swelling आपका धीरे धीरे से बढ़ता चला जाएगा lid में slightly away from the lid margin ये कहां पे होता है lid margin से थोड़ा सा दूर होता है और इस्टाई जो है lid margin पर ही होता है ये थोड़ा सा दूर होता है swelling is localized move toward the conjunctiva non tender swelling जो है localized यानि swelling जो है धीरे धीरे किधर move करती है conjunctiva की तरफ जो दर्द नहीं होता non tender होता है ठीक है there are no acute sign of inflammation यानि इसमें किसी भी प्रकार का कोई sign नहीं मिलता है किसका inflammation का कोई भी sign नहीं मिलता है ठीक है if the इसमें आगे बता रहा है if the lid is inverted यानि हम eyelid को क्या करेंगे inverted यानि पल्टेंगे यानि उलटेंगे the conjunctiva is purple or grey over the ऐसा दिखाएगा परपल या grey कलर का दिखाएगा अगर conjunctiva रहेगा तब over the nodule because atrophy यानि जो nodules की तरह भी दिखाएगा क्योंकि atrophy यानि कमी की वज़ासे ऐसा होता है ठीक है यह sign थे हमारे केलेजियान के symptom or sign चलिए मेन आपका क्या होता है treatment देखते हैं उसका इलाज कैसे करते हैं mainly surgical treatment especially if large केलेजियान incision and curates from conjectival side vertical incision is given to avoid cutting of other gland ठीक है इसमें बता रहा है mainly surgical treatment इसका जो treatment होता है आपका अगर केलेजियान हो गया है तो आपकी surgery से ही सही होगा यानि mainly इसका surgical treatment ही होता है especially if large केलेजियान यानि ज्यादा तर जो है अगर बड़ा केलेजियान है तभी जाकर कि हम इसमें क्या करेंगे surgery करेंगे कैसे करते हैं incision and curates incision मतलब चीरा लगाएंगे and curates का मतलब उससे बाहर निकालेंगे जो भी material उसमें से है उसको बाहर निकालेंगे from conjunctival side और incision कहां लगाएंगे conjunctival side ना कि उपर से उपर से कभी नहीं लगाना है क्योंकि disfigurement भी होगा और वहां से लगा नहीं सकते अंदर की तरफ से लगाएंगे हम conjunctival side से और वो भी incision कैसे लगाना है इसमें vertical incision is given और vertical incision ही लगाना है to avoid cutting up other gland यानि कि other gland को avoid करेंगे ठीक है यानि कि और भी कोई gland ना कट पाए इसलिए हम vertical incision लगाएंगे इसलिए इसकी surgery जो main होती है incision and आपका curatage होती है ठीक है कोई पुछेगा केलेजियान की main treatment क्या होता है तो आप बताएंगे incision and curatage ही होता है लेकिन साथ में इसके पहले हम चला सकते हैं क्या जैसे उसमें इस टाई का आपने treatment देखा था पस pointing का वाला option छोड़के बाकि आप वीडियो देख लीजिएगा उसमें बताएगा आपको जैसा रहेगा ठीक है चलिए एक बार हम repeat भी कर दे रहे हैं आपको इसमें हम करेंगे क्या heart fermentation देंगे antibiotics eye drops and antiment are applied to control and prevent the infection कि अगर starting phase है तो heart fermentation यानि कि गर्म से कईयाई के द्वारा उसको उसी पे subside कर देंगे और antibiotics eye drops और alignment इसलिए चलाएंगे जिससे आपका infection को control in any infections ना बनने पाए उसको हम control करेंगे systematic antibiotics इसलिए चलाएंगे जिससे आपका swelling खतम हो जाए ठीक है इस तरह से हम calisium का भी treatment करते हैं लेकिन mainly आपका जो होता है वो surgery ही होता है ठीक है इस तरह से हम calisium का treatment करते हैं तो दोस्तों आज का भी topic आपका calisium समाप्त हुआ है मिलते हैं हाई-लिट की disease में new topic के साथ आप लोगों के सामने अगले दिन